श्री गणेशाय नमः। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन के कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं, वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है और इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं। चंद्रमा आपकी कुंडली के पांचवें स्थान में रहेंगे। जी हाँ, पांचवें भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बेहतरीन समय होगा। चंद्रमा के पांचवें भाव में होने से आप काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे। इस समय में आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, खर्चे कम होंगे और इनकम ज़्यादा होगी। मन प्रसन्न रहेगा, कोई टेंशन नहीं होगा। सुबह से ही आप जोश में रहोगे, उत्साह में रहोगे। इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जाएंगे। आपको पारिवारिक सुख मिलेगा। पिता का सपोर्ट भी विशेषकर इस समय में आपको मिल रहा है। इस समय में आपके बिजनेस में उन्नति दिखेगी। आर्थिक स्थिति और मजबूती की ओर बढ़ेगी। उधार दिए हुए या अटके हुए जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल सकते हैं। अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफ़ी अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। घर में खुशनुमा माहौल रहेगा। इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतीत करना काफ़ी अच्छा रहेगा। आप भी खुश होगे और आपके फैमिली वाले भी काफ़ी खुश रहेंगे। किसी तरह का टेंशन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा। अच्छे समय का अच्छा फ़ायदा ज़रूर उठाएं। लव लाइफ में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है। पार्टनर के साथ आप समय व्यतीत कर सकते हैं। लाइफ के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसीजन भी ले सकते हैं। आज खर्चे नहीं होंगे, लेकिन आय अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए भी समय अच्छा है। अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें और अच्छे समय का पूरा लाभ उठाएं। ये समय आपकी पढ़ाई के लिए भी इम्पोर्टेंट है और समय आपके लिए अच्छा भी है, तो पूरा लाभ ज़रूर उठाएं, जम के पढ़ाई करें, अच्छे रिजल्ट्स ज़रूर आएंगे। आज आपको स्वास्थ्य भी परेशान नहीं करेगा, पुरानी परेशानियों में भी सुधार दिखेगा। ये समय सरकारी कामों को पूरा करने के लिए उपयुक्त है। सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएंगे। इस समय में सरकार की तरफ से मान प्रतिष्ठा मिल सकती है। जो लोग राजनीति में हैं उनके लिए ये दिन काफ़ी शुभ रहेगा। इस समय अचानक से धन की प्राप्ति भी होने के योग बन रहे हैं। यानी जो लोग शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं उन्हें मुनाफा हो सकता है। इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन रहे हैं। हो सकता है कोई लकी ड्रॉ या इनाम, इसमें भी आपको कोई फायदा हो जाए। इस समय में आप काम करने के नए जरिए भी खोज पाएंगे। इस दिन आपकी बुद्धि तीव्र गति से काम करेगी। यात्राओं के लिए भी ये समय अच्छा है। यात्रा पर जाते हैं तो यात्राएं लाभकारी रहेगी। आपके बिजनेस के लिए, प्रोफेशन के लिए अगर आप यात्रा करते हैं तो वो आपको काफ़ी लाभदायक रहेगी। वहां से आपको धन कमाने का भी मौका मिल सकता है। निवेश करने के लिए और कोई महत्वपूर्ण निर्णय के लिए भी समय अनुकूल है। इस दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। डेली एक्टिविटी शुरू रखें, योगा करें, प्राणायाम करें, सुबह का टहलना जारी रखें।
अपने डाइट पर ध्यान दें, खुद भी स्वस्थ रहे और आपके अपनों को भी स्वस्थ रखें। इस दिन लाल रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल है कुंभ राशि का सितंबर 2019 के लिए। जी हाँ, सितंबर 2019 का कुंभ राशि का राशिफल। दोस्तों, इस राशिफल में हम जानेंगे आपकी आर्थिक स्थिति, आपका बिजनेस सितंबर मंथ में कैसा रहेगा, आपकी नौकरी, आपका प्रोफेशन सितंबर में कैसा रहने वाला है, आपकी फैमिली लाइफ कैसे रहेगी ये भी जानेंगे और जानेंगे आपकी सेहत का हाल सितंबर मंथ में कैसा रहेगा। दोस्तों, 13 सितंबर को पूर्णिमा व्रत और श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो जाएगा। दोस्तों, ये समय आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। इस समय में श्राद्ध पक्ष में आपकी फैमिली में अपने पितरों के लिए आप जो भी करते आए हैं, जो भी प्रक्रिया करते हैं, जो आपके पूर्वजों से आप करते आ रहे हैं, वो चीज़ें करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। उसके अलावा और कुछ करते हैं नहीं करते हैं वो आपकी मर्जी, लेकिन जो आप करते आ रहे हैं वो आपको करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इस बात का ध्यान पितृपक्ष में आपको रखना होगा। तो दोस्तों, इस समय में आप अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। 23 सितंबर को नवमी श्राद्ध रहेगा और 28 सितंबर को सर्वपितृ अमावस्या रहेगी। दोस्तों, हर महीने कुछ ऐसे दिन होते हैं जब हमें परेशानियां घेरने लगती है, चिड़चिड़ाहट होती है, काम बिगड़ते हैं, खास तौर पे मानसिक तौर पर हम बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहते हैं। कुछ ऐसी डेट्स हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इस समय में आप ज़रूर सावधान रहें। वो डेट्स है 1 तारीख, 2 तारीख, 10 तारीख, 11 तारीख, 20 तारीख, 21 तारीख, 28 तारीख और 29 तारीख। दोस्तों, 1, 2, 10, 11, 20, 21, 28 और 29 इन दिनों में इन दिनों में थोड़ा अलर्ट रहे, सावधान रहे, हो सके तो कुछ उपाय जरूर करें। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं सितंबर मंथ में आपकी आर्थिक स्थिति कैसे रहने वाली है और आपका बिजनेस कैसा रहेगा। दोस्तों, ये मंथ आपके लिए अच्छे बदलाव लेकर आएगा। आप इस महीने में आपके आर्थिक मामलों में कुछ बदलाव जरूर देखेंगे जो आपके लिए अच्छे रहेंगे, पॉजिटिव रहेंगे। इस महीने में आपके जो सोचे हुए काम हैं, जिनकी आपने प्लानिंग की है, वो कुछ हद तक पूरे ज़रूर होंगे, लेकिन सारे के सारे काम पूरे होने की संभावना कम रहेगी। फिर भी प्रयास जरूर करें। दोस्तों, इस महीने आपका पराक्रम बढ़ेगा, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा रहेगा और साथ ही इनकम के नए सोर्स आपके लिए इस समय में जनरेट हो सकते हैं। आपको लगेगा कि यस, मैं कुछ नया, कुछ बड़ा कर सकता हूँ।
बिजनेस से जुड़े लोगों को थोड़ा ध्यान रखना होगा, सेल्स, परचेस, मार्केटिंग इन चीज़ों की तरफ ज़्यादा ध्यान देना होगा। कस्टमर को लुभाने के नए-नए तरीके आपको इस समय में आजमाने ज़रूरी रहेंगे। दोस्तों, इस महीने में शेयर्स में जो लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं शेयर बाजार में या फिर वायदा बाजार में, तो ये समय इन्वेस्टमेंट करने के लिए बेहतरीन है। इसका आपको अच्छा लाभ हो सकता है। अगर आप लंबे समय से संपत्ति खरीदने का सोच रहे हैं, व्यापार में कुछ नया करने का, घर खरीदने का या फिर गहने खरीदने का सोच रहे हैं, तो समय आपके लिए बहुत अच्छा है। इस समय में आप आगे बढ़ सकते हैं। कोई फायदेमंद डील्स या टेंडर्स पाने के लिए आपको इस समय में मेहनत करनी चाहिए। जी हाँ, आलस्य को दूर करें और मेहनत ज़्यादा करें। जी हाँ, आलस्य बिल्कुल नहीं रखना है, क्योंकि आलस्य आने वाला है, लेकिन आपको आलस्य को हटाते हुए अपने काम को पूरी मेहनत से पूरा करना है। आप सफल ज़रूर होंगे, क्योंकि पूरा मंथ आलस्य से भरा नहीं रहेगा। आलस्य बीच-बीच में आ सकता है, लेकिन पूरे मंथ में एनर्जी लेवल आपकी बहुत हाई रहने वाली है और आय के नए स्रोत भी डेवलप होने वाले हैं। तो आपको काम करना है, आप सक्सेसफुल ज़रूर होंगे, नए सोर्स भी मिलेंगे और आप अच्छा इनकम भी आपके बिजनेस में कर पाओगे। आपके बिजनेस की अच्छी ग्रोथ इस महीने आप कर पाओगे। दोस्तों, इस महीने आपके बिजनेस में आप ध्यान रखें, थोड़ा डिसिप्लिन रखें और टाइम मैनेजमेंट अच्छे तरीके से करें। जी हाँ, टाइम मैनेजमेंट करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है, लेकिन आपको टाइम मैनेजमेंट ठीक करना है और डिसिप्लिन रखना है। पाँच, अट्ठाईस और उनतीस तारीख आपके बिजनेस के लिए बहुत शुभ रहने वाली है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं सितंबर मंथ में आपकी नौकरी, आपका प्रोफेशन कैसा रहने वाला है। दोस्तों, इस महीने आपकी नौकरी में परिस्थितियाँ अच्छी बनेगी, लेकिन परिश्रम आपको ज़्यादा करना पड़ सकता है। कुछ डिस्टर्बेंसेस, कुछ परेशानियाँ इस महीने देखने को मिल सकती है। अपने कामों में ध्यान दें, मन लगाकर काम करने की कोशिश करें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आप जॉब छोड़ने का सोच रहे हैं तो भी जब तक आप उस जॉब में काम कर रहे हैं, आपको मन लगाकर काम करना आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, इस महीने अपने आसपास ध्यान जरूर रखें, लोगों की बातों में ना आए, क्योंकि आपके खिलाफ साजिशें रखने वाले लोग इस महीने में ज़्यादा एक्टिव रहेंगे। आपके खिलाफ षड्यंत्र, साजिशें हो सकती है। आपका काम, आप जहां काम कर रहे हैं वो जन्मभूमि से दूर है, तो उन लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में सचेत रहना जरूरी रहेगा। किसी षड्यंत्र का शिकार होने की संभावना आपके लिए ज़्यादा रहेगी और आपको ऑफिस में विपरीत परिस्थितियों का भी सामना करना पड़ सकता है। अपनी जुबान पर नियंत्रण रखना इस महीने आपके लिए ज़रूरी रहेगा। पुरुष को महिला और महिला को पुरुष के साथ बात करते वक्त थोड़ा तहजीब दिखानी ज़रूरी रहेगी। जी हाँ, हम जानते हैं कि हम अच्छे हैं, आपके मन में कुछ बुरा तो नहीं है। आप जानते हैं आप अच्छे हैं, पर देखने वालों का नज़रिया बुरा हो सकता है, गलत हो सकता है और इसकी बहुत ज़्यादा संभावना इस महीने रहेगी। तो सावधान रहे, सचेत रहे।
और थोड़े अच्छे ढंग से बातचीत करें, नहीं तो बुरे आरोप और लांछन लगने की संभावना रहेगी। दोस्तों, आपके कठिन परिश्रम और आत्मविश्वास के साथ साथ भाग्य का भी सहयोग इस महीने आपको प्राप्त होगा। आपकी जो योजनाएँ आप काफ़ी समय से पूरी नहीं कर पा रहे थे, वो योजनाएँ आपके बड़े भाई के सहयोग से या फिर किसी भी आपके उम्र से ज़्यादा बड़े व्यक्ति के सहयोग से काफ़ी हद तक सफलतापूर्वक पूरी हो जाएगी। इस महीने 6 तारीख, 28 तारीख और 29 तारीख आपके नौकरी के लिए, आपके प्रोफेशन के लिए बहुत ज़्यादा शुभ रहने वाली है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं सितंबर मंथ में आपकी फैमिली लाइफ कैसे रहने वाली है। दोस्तों, इस महीने में आपकी फैमिली लाइफ में बड़े अच्छे बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। फैमिली में जो भी इश्यूज थे वो समाप्त होते नजर आएँगे। पति पत्नी के बीच अगर कोई अनबन थी तो वो भी समाप्त हो जाएगी, लेकिन आपको कोशिशें करनी पड़ेगी। जी हाँ, प्रयास तो आपको करना ही पड़ेगा। ये महीना एंटरटेनमेंट से भरा रहेगा और स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ भी इस महीने में आपको देखने को मिलेगी। इस महीने हो सके तो आप किसी हिल स्टेशन में जा सकते हैं, कोई दूर दराज की यात्रा भी कर सकते हैं। ये चीज़ें आपके लिए अच्छी रहेगी। तो फैमिली के साथ एंजॉय करने के लिए ये मंथ बहुत सुंदर है। जी हाँ, तो थोड़ा समय निकाले और अपने फैमिली के साथ एंजॉय ज़रूर करें। या फिर आपको अगर शॉपिंग करनी है तो उसके लिए भी ये मंथ बेहतरीन रहने वाला है, आप शॉपिंग भी कर सकते हैं। कोई ऐसी वस्तु ज़रूर खरीदे जिससे आपके परिवार में खुशियाँ आ जाए। दोस्तों, लव लाइफ के लिए भी ये मंथ बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप साथी की तलाश में हैं तो आपको इस महीने में सफलता मिल सकती है। सात तारीख, आठ तारीख और बाईस तारीख आपके लिए कोई शुभ काम करने के लिए अच्छी रहेगी। दोस्तों, अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स अगर इस महीने कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो उसमें सफलता मिलने की पूरी संभावना रहेगी। अगर आप पढ़ाई के साथ साथ जॉब भी करना चाहते हैं, जो कि फॉरेन में हम अक्सर देखते हैं लोग पढ़ाई के साथ साथ जॉब करते हैं, वैसे तो वो बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन लेकिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आप पढ़ाई के साथ जॉब करना चाहते हैं तो वो मौका इस महीने आपको मिल सकता है, तो इस चीज़ का आप लाभ उठा सकते हैं। पाँच तारीख, छः तारीख और उनतीस तारीख स्टूडेंट्स के लिए शुभ रहने वाली है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं सितंबर मंथ में आपका स्वास्थ्य, आपकी सेहत कैसे रहने वाली है। दोस्तों, ये मंथ सेहत की दृष्टि से, स्वास्थ्य के दृष्टि से आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस मंथ में अपने डाइट पर ध्यान देना आपके लिए अच्छा रहेगा। अपने स्वास्थ्य अनुसार अपने डाइट में बदलाव लाए। योगा, प्राणायाम और हल्की एक्सरसाइज को अपने डेली रूटीन में जरूर शामिल करें। सुबह की फ्रेश हवा में टहलने जरूर जाएं, ये आपके स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद रहेगा। कुल मिला के देखें तो इस महीने स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा रहेगा, तो उसके साथ साथ अच्छी फिटनेस, अच्छा डाइट और अच्छी आदतें, इन बातों को जीवन में अपनाकर अपने जीवन को और बेहतरीन बनाएं और जीवन के हर पल का आनंद जरूर लें। दोस्तों, ये था सितंबर मंथ का कुंभ राशि का राशिफल। धन्यवाद।